हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूध आपका स्वागत हैं हमारे चैनल में टाइगर श्रॉफ के लिए इस साल काफी शानदा रहा है उनकी फिल्म वार ने इस साल बॉक्स आफिस पर कहीं रिकॉर्ड्स तोडे वही अब वो बागी 3 की शूटिंग में बीजी है लेकिन टाइगर के सांस के लिए अब एक बुरी खबर सामने आ रही है दरसल बागी 3 की शूटिंग के दुरान टाइगर को चोट लग गई है इस बात की जानकारी खुद टाइगर ने दी है उन्होंने एक फोटो भी शेयर की बता दें कि टाइगर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक फोटो शेयर की है इसमें फोटो में टाइगर की पीट पर कुछ कर्स के निशान नजर आ रहे हैं उन्होंने इस पोस्ट के साथ लिखा बैटल फीड में मामुली कर्स और चोट का पहला सेक्ट उमीद है कि आखरी होगा चब तक मैं नहा ना लू मुझे नहीं दिखते हैं इस पोस्ट को देखने के बाद कई फ्रांस ने टाइगर को कमेंट करके सेहत का ख्याल रखने की सला थी कहना गलत नहीं होगा कि बागी 3 के लिए टाइगर की महनत भी नजर आ रही है कभी तो उन्होंने जबर्दस बॉड़ी बना ली है बता दें कि साल 2016 में बागी फिल्म का पहरा पार्ट रिलीज हुआ था इसके बाद साल 2018 में बागी 2 भी आई थी इन फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर रिकोर्ड तोड कमाई की थी जहां बागी में टाइगर के साथ श्रदा कपूर रिमांस करती नजराईं थी बागी 2 में वो दिशा पटानी के साथ नजराय थे बागी के रिलीज हुए दोनों ही पार्ट्स तर्शकों का दिल चीतने में काम्याब रहे यही वज़ा है कि बागी 3 भी जल्द ही रिलीज होने वाली है इस एक्शन फिल्म को एहमेद खान डारेक्ट कर रही है वहीं से साजित नाडियवाला प्रिड्यूस कर रही है इस फिल्म में टाइगर और श्रधा के अलावा रितेश तेश मुख भी नजराएंगे यह फिल्म साल 2012 में आई तमिल सिंद विटाई की ओफिशल रीमेक है बता दें कि चाइगर श्रध की फिल्म अगले साल 6 मार्च को ठेटर्स पर दस्तक देने वाली है वैसे आप बागी 3 को देखने के लिए कितने एक्साइटिद हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलीवूर से चुड़ी ख़बरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए यह अपी 10th birthday GQ I am getting an award, yeah, I think so, yeah very special, you know, they've given me a lot of love and support ever since the start of my career and I've done two covers with them and I was here last year also for the awards so, you know, we've been pretty close I was in Bangkok, a student of the year tour का shoot चल रहा था, तो उसमें बजी था you have to prep for the film with Hrithik sir, so, you know, a lot of prep goes into it, yeah challenging, thank you very much, thank you